तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 126 में हमसे क्या पूछा गया है। Calculate the electrical energy consumed in joule if a toaster of 60 watt is used for 30 minutes. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे क्या निकालना है, electrical energy निकालनी है। किस में निकालनी है, joule में निकालनी है। और जो हमारे यहाँ पे टोस्टर है वो उसकी पावर कितनी दे रखी है, 60 वॉट दे रखी है, और उसको हम यहाँ पे 30 मिनट तक यूज़ करते हैं तो वहाँ पे कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी वो हमें यहाँ पे बताना है। तो पावर हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 60 वॉट गिवन है। टाइम हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 30 मिनट्स गिवन है। इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे। तो 30 को हमें यहाँ पे 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये हमारे यहाँ पे कितना होगा, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन हंड्रेड हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। और जो हमारे यहाँ पे फॉर्मूला होगा electrical energy कंज्यूम का, वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, पावर मल्टीप्लाई टाइम। तो मैं यहाँ पे सिंपल लिख लेता हूँ। यहाँ पे क्या होगा, जो एनर्जी कंजप्शन का फॉर्मूला होगा वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, पावर मल्टीप्लाई टाइम हो जाएगा। पावर हमें यहाँ पे 60 वॉट दे रखी है, टाइम हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 1800 सेकंड हो जाएगा। इन दोनों को हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो एटीन सिक्स हमारे यहाँ पे कितना होता है, 108 होता है। और उसके बाद यहाँ पे कितने जीरो बचे, 3 जीरो, वो हम यहाँ पे आगे लगा देंगे। और जो फाइनल आंसर आएगा वो हमारा किस में आएगा, जूल्स में आएगा, क्योंकि हम यहाँ पे क्या निकाल रहे थे, एनर्जी कंजप्शन निकाल रहे थे। तो ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा जूल्स। और आप चाहे तो यहाँ पे इसको दूसरे तरीके से लिख सकते हैं। वो तरीका यहाँ पे क्या होगा, 1.08। मैंने यहाँ पे क्या करा, पॉइंट लगा दिया और उसके आगे यहाँ पे कितने डिजिट आ रही है, 1 2 3 4 5। तो हमें यहाँ पे 10 की पावर 5 लिख देनी है। और जो यूनिट होगी वो हमारे यहाँ पे एज इट इज़ सेम होगी, जूल्स। तो ये हमारे यहाँ पे इसका एनर्जी कंजप्शन निकल के आ गया। होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।